चैनल पर आपका मैं तहे दिल से स्वागत करती हूँ। आज हम आपको बहुत ही यूनिक टिप्स बताएँगे। आप हमेशा सोचते हैं कि हमें खाना अच्छा और सुपाच्य मिले, जिसमें ऑयल की मात्रा एकदम कम हो, जिससे हमें फैट ना हो, हार्ट अटैक ना हो, पूरी तरह से कैल्शियम मिल सके, जो हमारे स्वास्थ्य को अच्छा रखे और हम कभी बीमार ना पड़े। इसके लिए देखिए मैंने एक कप बेसन लिया है और एक कप ही हम राइस फ्लोर लेंगे। अगर आपके पास राइस फ्लोर ना हो तो आप सूजी को ग्राइंडिंग जार में बारीक कर लीजिए और उसे एक कप ले लीजिए। इक्वल क्वांटिटी ले रहे हैं हम। इसमें एक कप पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करते समय ध्यान रखें कि लम्स ना हो, इसलिए आप ध्यान से मिक्स कीजिए। आप तो जानते हैं कि बेसन में जो है कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और मिनरल्स होते हैं, तो ये बहुत अच्छा होता है। हम पतंजलि वाला बेसन लेते हैं जो काफ़ी हेल्दी भी होता है और एकदम प्योर होता है। अगर हो सके तो आप दाल को लेकर अपनी चक्की में पिसा लीजिए और फिर जितनी मात्रा हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी उतना हम डाल दे रहे हैं। एक कप डालने के बाद हम थोड़ा सा पानी और डाले हैं, one fourth of the cup. इसके बाद देखिए एकदम लम्स फ्री मिक्स करके हम इसे ढक कर रख दे रहे हैं ओवरनाइट। और ओवरनाइट के बाद आपको दिखाएँगे थोड़ा सा नमक डाला है और देखिए कितना ज़्यादा ये फूल गया है और काफ़ी प्लफ़ी हो गया है। आपको चिपचिपा सा दिख रहा होगा और काफ़ी बुलबुले इसके अंदर नज़र आ रहे होंगे। कटोरी में थोड़ा सा तेल लगा लीजिए ताकि बिना हम इस सांचे के, इडली के सांचे के आपको इडली बनाना बताएंगे, यानी इडली जैसा ही नाश्ता होगा। और सारी कटोरियों में हम तेल लगा लेंगे। तेल लगाने से जो है नाश्ता हमारा बिल्कुल चिपकेगा नहीं। पानी मैंने पैन में रखा है, नीचे मैंने एक छोटी सी प्लेट डाली है, ऊपर छन्नी लगाई है। छन्नी लगाने से ये नाश्ता बहुत जल्दी तैयार होता है। पानी बॉयल हो रहा है तो मैंने कटोरी रख दी है। ना तो मैंने इसमें ईनो डाला था और ना ही सोडा। थोड़ा सा हम दही डाल रहे हैं, यानी एक बगड़ी टेबल स्पून। ये हमारी क्रीम वाली दही है। अगर आपके पास फ्रेश दही हो तो डाल सकते हैं, क्योंकि ऑयल वगैरह मैंने नहीं डाला। थोड़ा सा क्रीमी होगा और बहुत ही सॉफ्ट टेक्सचर होगा, इसलिए हमने इसके अंदर दही मिलाई है। और मसाले अगर आप चाहें तो लहसुन, अदरक और चिली का पेस्ट मिला सकते हैं, पर मैंने नहीं मिलाया क्योंकि मैं चटनी बनाऊंगी। देखिए इस तरह से फ्लोट होना चाहिए इसका, यानी इडली वाला बैटर ही होना चाहिए। अब हम इस गरम कटोरी के अंदर दो चम्मच बड़े, दो कड़छी बैटर डाल रहे हैं। आप देख रहे हैं वन थर्ड पोर्शन हम इसके फिल कर दे रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी होगी और फूलेगी तो हमें थोड़ा सा स्पेस रखना है। इस तरह से हम अपनी चारों कटोरियों को भर देंगे। भरने के बाद गैस की फ्लेम हम एक से दो मिनट हाई रखेंगे। उसके बाद हम मीडियम फ्लेम इसकी रखेंगे। थोड़ी सी इडली बड़ी है, यानी नाश्ता बड़ा है तो टाइम लगेगा। देखिए काफ़ी ज़्यादा ये फूल कर आ गई है कटोरी में ऊपर एकदम। तो आप पहले इसे चाकू से चेक कर लीजिए। अगर ये इसके अंदर पूरी तरह से पक जाएगी तो क्लीन चाकू निकल जाएगा। देखिए एक तो हमारी पूरी तरह से पक गई है और बाकी को हम चेक कर लेंगे। और चेक करने के बाद देखा हमने एक नहीं पकी थी तो फिर से हमने ढक दिया। अब फिर हम इसे सेवन टू एट मिनट्स बाद फिर चेक करेंगे तो ये पूरी तरह से एकदम क्लीन निकल रहा है और हमारा ये इडली तैयार हो गई है। अब हम इसे फटाफट उतार लेंगे। उतारने के बाद आप इसे थोड़ी देर तक ठंडा होने दीजिए और फिर चाहें तो हम दूसरी कटोरी अपनी इस स्टैंड पे लगा दें। पानी ख़त्म हो गया है तो फिर से पानी डाल दीजिए। ये देखिए इडली एकदम ठंडी हो गई है और फटाफट ये अपने मोल्ड को छोड़ देगी। इस तरह से देखिए एकदम ठंडी होने के बाद एकदम फ्लफ़ी इडली बन गई है। बिना घी तेल का ये नाश्ता है। अगर आप चाहें तो इस पे तड़के डाल सकते हैं। थोड़ा सा तड़का ऊपर से हम गार्निश करेंगे। और अगर इस तरह के आप नाश्ता daily बनाकर खाएंगे तो आपको प्रोटीन भी काफ़ी मात्रा में मिलेगी और डाइजेशन भी बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि ब्रेकफास्ट में इस तरह की रेसिपीज़ खानी चाहिए। ये रेसिपी हेल्दी होने के साथ सुपाच्य भी होती है और इसे आप अपनी चटनी के साथ या सॉस के साथ खा सकते हैं। मैं आज आपको ड्राई टमाटो की चटनी बनाना बताऊंगी। इस टमाटर के अंदर हमने मसाले, नमक और ऑयल भी मिला रखा है, तो आपको मैं इसका लिंक ज़रूर दे दूंगी। हाफ कप हम ड्राई टमाटो ले रहे हैं। अगर आपके पास फ्रेश टमाटर हो रेड तो आप तीन से चार ले लीजिए। इसमें जिंजर, गार्लिक और चिली का पेस्ट हम डेढ़ चम्मच डाल दे रहे हैं, क्योंकि थोड़ा स्पाइसी चाहिए और बिना पानी डाले ग्राइंड कर लेंगे। उसके बाद एक चम्मच चना डालेंगे च-, और छिलके सहित ही चना है, थोड़ा सा रगड़ कर छिलका निकाल लिया था। ग्राइंड करने के बाद थोड़ा पानी डालेंगे और जितनी ज़रूरत हो उतना पानी डाल दीजिए। हाफ कप करीब ज़रूरत थी तो मैंने डाल के ग्राइंड कर लिया और उसके बाद हम एक्स्ट्रा पानी मिला दिए ताकि जो चटनी है हमारी फूल जाए और थोड़ी सॉफ्ट हो जाए।
एक चम्मच हमने तेल डाला है छोटे चम्मच से और इसके अंदर हमने एक चम्मच पंचफोरन डाला है। आप चाहें तो राई का तड़का भी दे सकते हैं। एक से दो मिर्चें हैं और एक चम्मच मैंने चना दाल डाला है। आप चाहें तो चना दाल और मूंग दाल दोनों डाल सकते हैं या उड़द दाल भी। थोड़े से करी पत्ते हमने डाले हैं और उन्हें डाल के एक से दो मिनट तक हम अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद हम अपनी चटनी को डाल देंगे। ये चटनी देखिए काफ़ी ड्राई लग रही है तो हमने जार ढुल कर भी पानी डाला है और इसे थोड़ी देर हम पकने देंगे। और थोड़ा सा गुड़ डाल रहे हैं और नमक की ज़रूरत होगी अगर तो चेक करके नमक डालेंगे क्योंकि हमारे जो टमाटर थे उसमें भी नमक है। मैंने आपको बताया था थोड़ा सा चिल्ली पाउडर रेड कलर के लिए हमने डाल दिया है, कश्मीरी चिल्ली पाउडर है। अब देखिए बॉयल होके हमारी चटनी काफ़ी गाढ़ी हो गई। थोड़ा सा साल्ट मुझे कम लगा तो हमने साल्ट डाल दिया। अगर आप खटास थोड़ी और बढ़ानी चाहते हैं या चटपटा बनाना चाहते हैं तो हाफ नींबू मैंने लिया है। चटनी थोड़ी ज़्यादा है तो आप एक नींबू ले लीजिएगा। नींबू क्योंकि बड़ी साइज़ का था तो मैंने हाफ लिया है। और अब हमारी चटनी तैयार हो गई, हम इसे सर्व करेंगे अपने नाश्ते के साथ। थोड़ा सा तड़का मैंने निकाल लिया था पहले एक चम्मच, ताकि चटनी के ऊपर भी डाल सकें और अपनी नाश्ते के ऊपर भी। बहुत ही टेस्टी और फ्लफ़ी नाश्ता है, मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट है, कितनी जालियाँ पड़ी हैं। और इसमें ना तो मैंने ईनो डाला है, ना सोडा डाला है और ना ही बेकिंग पाउडर। अगर आप इसे इंस्टेंट बनाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर दोनों चीज़ों को फेंट के 10 मिनट का रेस्ट दे के ईनो डाल दीजिए और फटाफट अपने इस तरह की नाश्ते की रेसिपी तैयार कर लीजिए। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। Thank you.